Hi viewers, I am Engr Saleemullah Shaikh. आज हम सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो interview में स्टूडेंट्स से मोस्टली जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनके हम कॉन्सेप्चुअल Answers आपको वन बाय वन समझाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। What is camber? A slope A slope is provided to road surface in transverse direction to drain off the rain, rain water. Actually ये हम रोड सरफेस को प्रोवाइड करते हैं, कैम्बर प्रोवाइड करते हैं, स्लोप प्रोवाइड करते हैं, जैसे हमारा जो रेन वाटर है, बारिश का पानी है, वो ड्रेन ऑफ हो सके। अब ये देखें, ये है विड्थ ऑफ पेवमेंट, ये एज है, ये भी एज है। अब हम ये कैम्बर प्रोवाइड कर रहे हैं, स्लोप होता है कर्व की, कर्व शेप में। अब ये जो पॉइंट है, ये टॉप वाली, ये इसको क्राउन कहते हैं। तो ये सारा हमने प्रोवाइड किया है कैम्बर, यानी कि आप देखें कि रोड आपको ऐसे लगेगा जैसे स्ट्रेट है, पर एक्चुअली ऐसा होता नहीं है। तो हम उसको थोड़ा सा टेम्पर कर सकते हैं, करते हैं, रोड को थोड़ा सा स्लोप प्रोवाइड करते हैं, तो जैसे हमारा ड्रेन वाटर, रेन वाटर जो है वो ड्रेन हो जाए, तो इसको कहते हैं camber. Question number two, if difference in elevation of edge of pavement 9 meter wide and its crown is 15 centimeter, camber क्या होगा उसका? ये भी मोस्टली हम, अ, जो है देखते हैं कि इंटरव्यूज में ये क्वेश्चंस पूछते हैं स्टूडेंट से, उनका कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं है। तो मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ पर आप देखें, ये आप विड्थ ऑफ पेवमेंट है, अ, बताया इसने कि 9 मीटर है, तो ये विड्थ ऑफ पेवमेंट 9 मीटर, ये क्राउन, ये हम कैम्बर प्रोवाइड किया, ये इसका क्राउन है, टॉप, टॉप मोस्ट जो पॉइंट होगी उसको हम क्राउन कहेंगे कैम्बर की। अब ये जो टॉप मोस्ट जो पॉइंट है क्राउन, वहां से जो यहाँ पेवमेंट तक ये इसकी हाइट जो है वो बता रहा है, and its crown is 15 centimetre, तो ये है 15 सेंटीमीटर और इसकी टोटल विड्थ है 9 मीटर। अब हमें जो स्लोप हम, अ, जब हम देखते हैं स्लोप क्या होता है, स्लोप होता है, स्लोप होता है वर्टिकल टू हॉरिजॉन्टल। अब वर्टिकल ये 15 सेंटीमीटर है और हॉरिजॉन्टल है यहां से यहां तक 4.5 मीटर होगा, क्योंकि 9 मीटर टोटल है तो इसका हाफ क्या होगा 4.5 मीटर, तो 4.5 मीटर। अब ये सेंटीमीटर्स में है, ये सेंटीमीटर्स में, ये मीटर में। तो अगर आप 4.5 को डिवाइड करेंगे, अ, 15 सेंटीमीटर को, अब देखें 4.5 को हम डिवाइड करेंगे 15 सेंटीमीटर को, अब हम 4.5 को डिवाइड करेंगे 15 सेंटीमीटर से, लेकिन 15 सेंटीमीटर को आप कन्वर्ट करेंगे मीटर में तो ये हो जाएगा 0.15। तो इसका आंसर आएगा, अगर 4.5 को डिवाइड करेंगे 0.15 को तो ये आएगा 30 और नीचे आ जाएगा इसका 1, यानी ये 1 हो गया, ये 30 हो गया। तो वर्टिकल आपका 1 हो गया और ये हो गया 30 हॉरिजॉन्टल। तो आप स्लोप ये भी कह सकते हैं कि 1 इन 30। तो ये हो गया आपका स्लोप कैम्बर का प्रोवाइड किया आपने, या आप इसको ये भी कह सकते हैं 1 इन 30 या 1 अपान 30। 1 अपान 30 का क्या, अगर डिवाइड करेंगे 1 अपान 30 को तो ज़ीरो पॉइंट ट्रिपल थ्री, अगर ज़ीरो पॉइंट ट्रिपल थ्री अगर परसेंटेज में करेंगे तो 100 से तो three point double three percentage. तो ये हो गया कैम्बर, या ये, या ये आप स्लोप भी कह सकते हैं कैम्बर प्रोवाइड किया। Question number 3, which camber be provided in scanty rainfall regions, यानी जहां बारिशें कम होती हैं वहां पर कौन सा हम प्रोवाइड करेंगे कैम्बर? तो आंसर है flatter. Question number 4, disadvantages to provide excessive camber. जो कैम्बर हम, अ, ज़्यादा हम यूज़ करेंगे वो उसके क्या नुकसान आते हैं? तो फर्स्ट जो है वो है डिटोरेशन ऑफ सेंट्रल पोर्शन। देखिए ये कैम्बर है, अब ये कर्व की इसमें हमने कैम्बर दिया, ये जो क्राउन है यहाँ पर सेंट्रल पोर्शन है ये डैमेज हो जाएगा, डिटेरिएशन यानी कि ये लॉस हो जाएगा, इसको डैमेज हो जाएगा, तो इसलिए ये डिसएडवांटेजेस है। Number 2, slip of speedy vehicles, यानी जो व्हीकल्स होंगी वो स्पीडी जो होंगी वो स्लिप, स्लिप हो जाएंगी। Number 3, erosion of berms, यानी बर्म्स का कटाव होगा, एरोजन हो जाएगा। तो यहां पर देखें ये, ये कैम्बर है, यहां पर जो है ये शोल्डर होते हैं, आप इसको बर्म भी कह सकते हैं, ये जो है कटाव हो जाएगा, इसका एरोजन हो जाएगी, तो ये भी डिसएडवांटेजेस हैं। Question number 5, which camber shapes in pavement are provided, यानी कि कैम्बर के शेप्स कौन कौन से हैं जो हम प्रोवाइड करते हैं पेवमेंट में। तो नंबर 1 है पैराबोलिक शेप, ये हम ये कर्व करके ये कैम्बर, ये पैराबोलिक कर्व यानी कि ये हो गया, ये हो गया पैराबोलिक शेप का कैम्बर। नंबर 2 है स्ट्रेट लाइन, ये देखें स्ट्रेट लाइन। नंबर 3 है combination of straight line and parabolic, यानी इन दोनों का जो है वो कॉम्बिनेशन होगा।
अब देखें ये पेमेंट विड्थ है, यहाँ पर हमने स्ट्रेट लाइन दिया, यहाँ पे हमने स्ट्रेट लाइन दिया, यहाँ पर हम पैराबोलिक देंगे। तो ये जो पोर्शन है ये हमारा स्ट्रेट है और ये जो पोर्शन है यहाँ से यहाँ तक ये पैराबोलिक है और यहाँ से यहाँ तक ये स्ट्रेट है। तो यानी कि ये दोनों की कॉम्बिनेशन है, स्ट्रेट और यहाँ भी स्ट्रेट और एजेस पर, और यहाँ पर जो सेंट्रल पोर्शन है यहाँ पैराबोलिक, अ, हम कर देंगे कैम्बर का। तो ये कॉम्बिनेशन होती है। Question number 6, what is super elevation? अच्छा, सुपर एलिवेशन को हम क्या क्या कहते हैं? तीन नाम है, सुपर एलिवेशन, केंट और बैंकिंग। या सुपर एलिवेशन पूछेगा आपसे interview में, या ये भी कह सकता है कि केंट या बैंकिंग। तो आपको कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, बैंकिंग, केंट और सुपर एलिवेशन बात एक ही है, सिमिलर वर्ड्स हैं। तो इसका आंसर है, सुपर एलिवेशन का आंसर क्या है? Raising of outer edge of the road with respect to inner edge. या आप ये भी कह सकते हैं ratio of height to the width of pavement. देखें यहां पर हम हमारा जो ये रोड है या पेमेंट कहें, अब हम अगर थोड़ा सा यहां पर ऊपर कर देते हैं आउटर एज, ये हमारी आउटर एज है, ये आउटर एज और ये इनर एज है। अब इन यहां से हम अगर रोड को ऊपर कर देते हैं और ये हमारी गाड़ी है, अब ये थोड़ा सा हमने टिल्ट कर लिया आउटर एज, यहां से थोड़ा सा रोड को ऊपर कर दिया, तो ये सुपर एलिवेशन हम कहाँ प्रोवाइड करते हैं? जहां हॉरिजॉन्टल कर्व्स होते हैं। तो हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से जो गाड़ियां होती हैं वो ओवरटर्न हो जाती हैं, कल्टी हो जाती हैं, स्किडिंग करती हैं। तो इस वजह से हॉरिजॉन्टल कर्व्स पे हम सुपर एलिवेशन प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पैदा होता है, उसको काउंटरेक्ट करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स हम प्रोवाइड करते हैं। तो इसको सेंट्रीपिटल फोर्स कैसे होगा? हम इसको आउटर एज पर थोड़ा सा रोड को ऊपर कर देंगे तो इनर एज के हिसाब से, तो ये हमारा सुपर एलिवेशन होगा। तो ये इसको ये भी कह सकते हैं ratio of height to the width of pavement, यानी ये हो गया E is equal to E हम कहते हैं सुपर एलिवेशन को, बी ई अपान बी, ये हमारा सुपर एलिवेशन हो गया, E is equal to E upon B. अब ये जो हाइट है हमारी ये ई है और ये जो विड्थ ऑफ पेमेंट है ये हमारी बी है, ये विड्थ ऑफ पेमेंट है। तो इसका जो रेशो होगा ई अपान बी का, वो हमारा सुपर एलिवेशन है। Question number 7, what will be happen if no super elevation provided along curves?
अगर हम सुपर एलिवेशन प्रोवाइड ना करें कर्व्स पर तो क्या होगा? डेफिनेटली पार्ट होल्स डेवलप होंगे। Part holes part holes developed. अब ये जो हम और आउटर एज पर, ये जो हमारी आउटर एज, ये मैंने आपको बताया आउटर एज ये है, ये है, तो यहाँ पर हमारे जो है पार्ट होल्स यानी कि सड़क पर वो जो खड्डे होते हैं, गड्ढे होते हैं, डिप्रेशन होते हैं, वो हमारे यहाँ डेवलप हो जाएंगे। तो ये हमारा सुपर एलिवेशन अगर हम प्रोवाइड नहीं करेंगे तो ये हम पार्ट होल्स प्रोड्यूस हो जाएंगे। Question number 8, what are advantages of super elevation? Number 1, higher speed of vehicles. Number 2, less maintenance. Number 3, rain water drained quickly. अब ये तीन एडवांटेजेस है, हायर स्पीड होगी इस व्हीकल्स की, और लेस मेंटेनेंस होगी, और रेन वाटर जो होगा वो क्विकली ड्रेन हो जाएगा। Question number 9, if width of carriageway is 12.5 meter, outer edge fifteen, 50 centimeter higher than inner edge, then super elevation क्या होगा उसका? ये कह रहे हैं कि कैरिजवे जो है उसकी विड्थ है 12.5 मीटर, अब आउटर एज की जो हाइट है हायर देन इनर एज वो है 50 सेंटीमीटर, तो सुपर एलिवेशन क्या होगा? तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये देखें, ये हम जो है विड्थ ऑफ पेवमेंट है 12.5 मीटर और ये 50 सेंटीमीटर है हाइट उसकी, ये हमने सुपर एलिवेशन प्रोवाइड किया है। अब वैसे ही है जैसे कैम्बर हमने सॉल्व किया था, इसी तरह अगर आप 12.5 को डिवाइड करेंगे 50 सेंटीमीटर है तो इसको मीटर में पहले कन्वर्ट करेंगे, तो 50 सेंटीमीटर को 0.5 यानी कि 100 से डिवाइड करेंगे तो मीटर में हो जाएगा, 0.5 हो जाएगा। तो इसको 12.5 को अगर 0.5 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा 25। तो ये हो गया 1 और ये हो गया 25, तो ये 1 हो गया। अब 1 होता है हमेशा वर्टिकल, स्लोप जो होता है हमेशा वर्टिकल 1 होता है और हॉरिजॉन्टल 25, तो ये 1 वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल हो गया 25, तो हमारा स्लोप है 1 इन 25। तो ये आप कह सकते हैं कि हमारा जो सुपर एलिवेशन है 1 इन 25 है। Question number 10, what are type of pavement, यानी पेवमेंट्स की टाइप्स कौन सी हैं? Number 1 flexible pavement, number 2 rigid pavement. ये दो टाइप्स हैं, फ्लेक्सिबल पेवमेंट और रिजिड पेवमेंट।
Question number 11, difference between rigid pavement and flexible pavement. अब आपको मैं डिफरेंस बताता हूँ कि फ्लेक्सिबल पेवमेंट क्या होती है और रिजिड पेवमेंट क्या होती है। तो नंबर वन पे आप देखें कि deformation in subgrade transfer to upper layer, यानी जो डिफॉर्मेशन होगी सबग्रेड में वो ट्रांसफर हो जाएगी अपर लेयर में, और वहाँ रिजिड पेवमेंट में ऐसा नहीं है, वहाँ पर डिफॉर्मेशन होगी तो वो सबसीक्वेंस जो लेयर होगी उसमें जो है डिफॉर्मेशन ट्रांसफर हो जाती है। और इसकी जो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ है, यानी bending strength, flexural strength means bending strength, वो इसकी लो होती है फ्लेक्सिबल की, और रिजिड की जो फ्लेक्सुरल या बेंडिंग स्ट्रेंथ होती है वो हाई होती है। तो ये डिफरेंस है। और तीसरा डिफरेंस ये है कि इसकी लो फ्लेक्सिबल पेवमेंट की लो इनिशियल कास्ट होती है और हाई रिपेयरिंग कास्ट होती है, यानी कि शुरू में जो कास्ट होती है वो थोड़ी कम लगती है, लेकिन उसकी रिपेयरिंग मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा है। लेकिन रिजिड पेवमेंट में ऐसा नहीं है, उसकी जो पहले तो इनिशियल कॉस्ट हाई होती है, फिर रिपेयर करने की उसकी कॉस्ट बहुत कम होती है। नंबर फोर, डिज़ाइन जो होती है फ्लेक्सिबल पेवमेंट की वो बेस करती है लोड डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर्स पे, कि लोड डिस्ट्रीब्यूट कैसे होता है उसका फैक्टर। वो आप ये भी कह सकते हैं कि उसकी जो डिज़ाइन है वो सब ग्रेड स्ट्रेंथ पे होती है कि उसका जो सब ग्रेड है वो कितना स्ट्रेंथ है उस बेस पे डिज़ाइन करती है। और यहाँ पर जो रिजिड पेवमेंट में ऐसा नहीं है, वहाँ पर डिज़ाइन बेस करती है उसकी बेंडिंग स्ट्रेंथ पे, यानी फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो होती है उस पर बेस करती है। नंबर फाइव जो है flexible in structural action under vehicle loads. ये जो फ्लेक्सिबल पेवमेंट कहा जाता है फ्लेक्सिबल है, तो वो इसलिए कहा जाता है कि ये फ्लेक्सिबल होती है स्ट्रक्चरल एक्शन में, क्योंकि व्हीकल लोड्स अगर वहाँ पर ट्रांसफर होता है तो ये फ्लेक्स स्ट्रक्चरल एक्शन के हिसाब से फ्लेक्सिबल होती है। लेकिन रिजिड में ऐसा नहीं होता, वो रिजिड होती है, लोड वो डिस्ट्रीब्यूट होता है बाय स्लैब एक्शन, जो ऊपर से जो स्लैब होता है उसी से ही ट्रांसफर होता है लोड, यानी डिस्ट्रीब्यूट होता है। नंबर सिक्स, ये जो फ्लेक्सिबल पेवमेंट होती है वो कंस्ट्रक्टेड मेनी लेयर्स में, ये मेनी लेयर्स में कंस्ट्रक्शन होती है इसकी, जैसे बिटुमिनस मटेरियल्स असफाल्ट यूज होता है उसमें, और टॉप लेयर जो होती है वो सपोज होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो स्ट्रेस होती है वो सस्टेन करेगी, यानी कि उसका जो ऊपर वाला लेयर है असफाल्ट का, बिटुमिनस मटेरियल्स का, वो ज़्यादा जो है कंप्रेसिव स्ट्रेस करेगी, और लोअर लेयर्स जो होती हैं फ्लेक्सिबल पेवमेंट में वो स्ट्रेस कम लेंगी। लेकिन ऐसा रिजिड पेवमेंट में नहीं है। रिजिड पेवमेंट में ये जो कंस्ट्रक्शन होती है उसकी प्लेन सीमेंट कंक्रीट में होती है, और ये सीमेंट कंक्रीट में होती है, और ये डायरेक्टली प्लेस होती है सब ग्रेड पर, इसकी कोई लेयर्स नहीं होती, ये डायरेक्टली प्लेस होती है।
Number seven, have many layers. Definitely मैंने आपको बताया कि फ्लेक्सिबल पेवमेंट में लेयर्स ज़्यादा होती हैं और इसकी ओवरऑल थिकनेस भी ज़्यादा कम ज़्यादा होती है। और रिजिड पेवमेंट में ऐसा नहीं है, उसकी सिर्फ एक लेयर होती है, ओनली वन लेयर, और थिकनेस लेस होती है, बहुत कम होती है as compare to flexible pavement. Number eight, जो इसकी लाइफ है फ्लेक्सिबल पेवमेंट की वो शॉर्ट लाइफ होती है, उसकी जो सर्विस होती है कम होती है, यूजुअली फिफ्टीन ईयर्स, और वहाँ पर रिजिड पेवमेंट में उसकी जो लाइफ होती है वो ज़्यादा होती है, थर्टी ईयर्स।